हाण क्या हाल चलब आपके कैसे आप आज आपका सीय एंड सीय में इंटर का रिजल्ट आ चुका है आप में से बहुत सारे बच्चे पास हुए हैं और बहुत सारे बच्चे फेल हुए पहले मैं अपने उन बच्चों को बहुत सारी शूब कामनाय देना चाहता हूँ जो बच्चे अपने स्टेज को क्लियर किये हैं और अगले स्टेज में जाने के लिए वो पूरे जोश के साथ त्यार है मेरे प्यारे बच्चों आपने एक ग्रूप निकाला चाहे दोनों ग्रूप निकाला आपको अब आगे ही बढ़ना है आपके लिए कोई दूसरी स्टेजी नहीं है आप अपने फाइनल की या अगले ग्रूप की त्यारी करेंगे आज मेरे आने का मेरे मक्सद अपने उन बच्चों के साथ खड़ा होना है जो बच्चे किसी रिजन से आज फेल हो गए है पहले तो आपको बता दू कि पर बच्चे फेल होना पास होना हमारे जीवन में लगा रहेगा और सिब इस डिगरी में ही नहीं हम जब आगे बढ़ेंगे तो लाइफ में अभी बहुत सर ऐसे मौके आएंगे जहां पर कभी फेल कभी पास कभी फेल कभी पास तो आप डी मोटिविट नहों और आपके चेहरे पे जो इतनी मासुमे 일 चाही हुई है कि दुनिया क्या बोलेगा दोस्त क्या बोलेगे उनको नजर कैसे दिखाएंगे उनको पापा ममी को क्या समझाएंगे इन सारी बातों को निकालो पहले बता दूँ आपको आज जितने सारे इनसान नजर आएंगे वो सभी कभी ने कभी फैल या कभी ने कभी पाफ हुए है इसका मतलब यह नहीं कि अब वो मतलब सब कुछ खतम हो गया उनके लिए ना ऐसा थोड़ी होता है फैल होने का मतलब आपको जितनी मेहनत करनी चाहिए थी शायद हम उतनी मेहनत नहीं कर पाए या फिर हमने मेहनत तो किया कहीं कुछ कमी रह गई कुछ स्ट्रेटजी में कुछ तरीके में तो आप उसको ओवरकम करेंगे और जिस डिगरी को आपने एक बार ओप्ट किया है इसको पाने की पूरी कोशिश करेंगे इतना मुझे विश्वास है आज मैं आपके पास आया हूँ आपके लिए अगला स्टेप क्या होगा आपकी वो स्ट्रेटजी क्या होगी उसके बारे में डिसकुशन करने के लिए उन बच्चों को जो बच्चे फेल हो गया है इस आपका सीए सीए में इंटर के अंदर में मेरे प्यारे बच्चों, आपने से मैंने कुछ बाते लिखे हुई है रिजल्ट आपका पास हो गया, एक ग्रूप दिया था, दोनों ग्रूप दिया था बहुत अच्छी बात है, मैं आप सबको कॉंगरेट्स करता हूँ और आप अपने लाइफ में आगे बरें, बस यही मेरी सूप कामना आपके साथ है इसको छोड़ते हैं, मैं यहाँ प्यात हूँ अगर आप फेल हो गए हैं, तो या तो आपने एक ग्रूप में अपियर किया था आपका ग्रूप वन में या ग्रूप टू में और आप फेल हो गए हैं, एक ग्रूप में अपियर किया था या फिर आपने दोनों ग्रूप अपियर किया था, तो पहले में बच्चे इनकी बात करो जिन्हों ने आपके C.A. या C.A. में इंटर के ग्रूप वन का एक्जाम दिया था, जो बच्चे पहले से एक ग्रूप पास हो चुके हैं, दुसरे ग्रूप में फेल वे उनको तो कोई टेंशन नहीं है, उनको एक्जाम तरीके से दुबारा देना है, मेहनत दुबारा करन है, वो फेल हो गए, मेरे बच्चे तीन तरीके का दिवांग में सवाल आता है, या तो जिस ग्रूप में मैं फेल हुआ था, उसी ग्रूप का दुबारा मैं त्यारी करूँ, और मैं रिजल को पास कर लो अगली बार, या फिर जो मैंने ग्रूप में फेल हो गया, कोई बात नहीं, इस ग्रूप को छोड़ो, अब मैं अगले ग्रूप की त्यारी करूँगा, क्योंकि कई सरे बच्चे अपना ट्यूशन, अपनी पढ़ाई शुरू कर चुके होंगे, ग्रूप में के बाद ही, और वो अब क्या कर रहे होंगे, आपका सेकेंड ग्रूप की त्यारी क कर रहे होंगे, तो यहां पर वो सोच रहे होंगे कि हाँ, ग्रूप बाद में दे देंगे, हम ग्रूप टू जो अभी त्यारी कर रहे हैं, हम उसका एक्जाम दे देंगे, या फिर तीसरा केस हो सकता है, कि चलो दोनों ही ग्रूप के हम त्यारी करते हैं, वन तो त्यारी कर पहले ही चुकाऊं मैं थोड़ा सा रेविजन करलूंगा गुर्प टू करलूंगा और दोनों गूरूप एक साथ निकालूंगा और हाँ, दुनिया को दिखाऊंगा भी कि दोनों गूरूप एक पिछली बार फेल भूँआ था ना, इस बार दोनों गूरूप करके, मैंने एक के लिए लिखी हुई है ये आप किसी भी strategy को follow कर सकते हैं चाहे तो आप उसी ग्रूप का exam दो जिसका आपने exam दिया था या फिर आप अगले ग्रूप की त्यारी करो पिछले ग्रूप को हम बाद में देख लेंगे या दोनों गुरूप के त्यारी कीजिए लेकिन ये suggestion कौन देगा वो कोई नहीं बता सकता generally हम अपने दोस्त को या मेरा कोई दुश्मन या दोस्त पास हो गया तो मैं ऐसा काम करूँगा वो ऐसा study लेँगा वो ठीक नहीं है आप अपने self analysis करो कि आपकी capacity क्या है आपकी efficiency क्या है group one जो आपने दिया था अगर आप उसमें fail हो गए है तो क्या मेरा उतनी त्यारी थी कि उस group के साथ साथ अगले group को भी मिला कर मैं दोनों group निकाल लूँगा ये आपको judgment लेना है ये आपको judge करना मेरे बच्चे या फिर ये अच्छा होगा कि जिस group में fail हुआ उसको और अच्छी तरी किसी त्यारी करके पहले एक बाग group one को निकाल दू ये सारे decision जो होते हैं हम खुद लेते हैं हम किसी और की बातों में आकर या मेरा दोस्त ऐसे करना तो मैं भी वो करूँगा ऐसा decision नहीं लिया जाता इन professional courses के अंदर में आप देखो ना देखो मैं अगर आपके जगे रहूँ तो क्या सोचूँगा group one का मैंने exam लिया था फेल हो गया 6-8 number से क्या मैं अगली बार दोनों group दे दू यानि कि पहले group का मैं revision करूँ और दूसरे group के त्यारी करूँ क्या मेरी इतनी capacity है अगर हाँ तो मैं ये करने को त्यार हूँ लेकिन मुझे लगता है क्यार मैं इतनी capacity मेरी नहीं है इतनी efficiency मेरी नहीं है इतना मैं नहीं बढ़ सकता तो एक ही group जिसका मैंने exam दिया था पहले मैं उसी को best तरीके से त्यारी करूँगा और उसको मैं pass करूँगा ये मेरी strategy होगी short में मुझे लगता है कि group 1 मेरे लिए दुबारा देना ठीक रहेगा वही मैं दूँगा दूसरे group के त्यारी नहीं सर्थ दूसरे group के त्यारी start कर चुका हूँ tuition लेना शुरू कर चुका हूँ क्या करूँगा कोई बात नहीं tuition जो आपने लिया बच्चे वो आगे भी जा सकते है आपने teacher से बात कीजिए वो आगे postpone कर सकते हैं अगली बार आप इसको cover कर लेना लेकिन tuition स्टार्ट कर चुके हो पढ़ाई स्टार्ट कर चुके हो इसलिए दोनों ग्रूप इस पर साथ दे देंगे वो ठीक नहीं होता आप analysis कीजिए आपके लिए best क्या है और वही आप काम कीजिए आपको लगता है कि नहीं जी मैंने क्या क्या कि आप group 1 तो फेलो गया तो ठीक है group 2 देजे उसके साथ group 1 भी दे दो की नहीं दो वो आपके उपर depend करेगा अगें आप दिमाग से काम कीजिए यहाँ पर जोश से काम नहीं करना होता है तो मैं अब अपना बता रहा हूँ मैं क्या करूँगा group 1 जो मैं fail हो चुका हूँ वो 100% त्यारी कर लिया था 2-4 नमबर से बच गया कोई बात नहीं इस पर मेहनत करके उसको निकाल दूँगा और दूसरा group बाद में दे दूँगा या फिर मैं इतने time period के बीच में group 2 की पूरी त्यारी कर चुका हूँ या 90% 80% त्यारी कर चुका हूँ और group 1 में मेरे कुछ कम marks आये थे तो भी तो मैं दोनों group देना prefer करूँगा repeat कर रहा हूँ अगर group 2 का 80-90% की त्यारी ओलरी कर चुका हूँ और group 1 में कुछ नमबर से मैं fail हुआ था तो मैं proper तरीके से plan करके दोनों group देना prefer करूँगा लेकिन group 1 में बहुत कम marks आये थे बहुत कम marks और group 2 की त्यारी भी मैं करना शुरू कर चुका हूँ तो मेरे बचे यहाँ पर hard decision लूँगा एक group यानि group 2 को रुकूँगा और group 1 जो है उसी को best तरीके से त्यारी करके पहले मैं उसको निकालूँगा यही तरीका follow करना चाहिए मेरे इसाब से तो यह कौन सा decision लेना है कौन सा नहीं आप decide कीजे मेरा काम सिफ आपके अंदर में क्या दिमाग में चलना चाहिए decision लेने के time पर बताना है बच्चे कई बार देखा गया है मैंने अक्सर देखा कि कई सारे बच्चे जोश में आके दोनों ग्रूप दूँगा मैं जो होगा देख लूँगा और एक्जाम आते आते वो और frustrated हो जाते है कि पहला ग्रूप भी फेल हो गया दूसरा ग्रूप भी आपका यहां पर ठीक सी त्यारी नहीं बाद दोनों ग्रूप की त्यारी कैसे करो और काम खराब हो जाता है आप ऐसा नहीं करना है जिस पे best हो उसी को पहले निकालो ठीक है ना जो बच्चे दोनों ग्रूप को दिये थे और दोनों एक ग्रूप में फेल हो गए पास होगे एक ग्रूप में अच्छी बात है फिर दूसरे की त्यारी की जे seems फिर आपके लिए कुछ discussion का point बनता नहीं है लेकिन अगर आप ने दोनों ग्रूप में आप अपीर के थे दोनों में फेल हो गए तो उस case में मेरे बच्चे क्या मैं अब फिर से दोनों ग्रूप के त्यारी करूँ या किसी एक ग्रूप पे फोकस करूँ यहां भी बहुत अच्छा decision लेने के लिए आपको अपने दिमाग को यूच करना पड़ेगा अगर आपको लगता है कि दोनों ग्रूप में 2-3-3-4-5-10-10 नमर से कम है लेकिन आपने अच्छी मेनत किएं तो दोनों ग्रूप दوبारा देज Papa लेकिन मिरे बच्चे अगर आपके मार्स बहुत ज़्यादा कम है किसी भी ग्रूप में या दोनों ग्रूप में तो मैं एड़वाईज करता हूँ कि आप एक ही ग्रूप को पहले आप तरीके से त्यारी करें, आप उसको निकाले और फिर अगले ग्रूप के त्यारी करें लाइफ बहुत बड़ी है, सची बता रहा हूँ, और आना जाना, पास होना, आपका फेल होना ये लगा रहेगा पास करके, तो मतलब कहने का मतलब है कि हमेशा पोजिटिव थिंकिंग्स अपने अंदर रखें और आप प्रॉपर तरीके से प्लान करें, मुझे और आपको दोनों को विश्वास है कि आप अगली बार ग्रूप को निकालेंगे, चलिए, मैं आज जादा समयने लूँगा, क्योंकि आज समय आप सबको सोचने का है, जो बच्चे हमारे पास हुए हैं, उनको खुशी सेलेबरेट करने का है, जो बच्चे फेल हुए हैं, उनको बस अपने आपको समालना है, और जहां भी निकलो बाहर में, जहां भी निकलो, बस सबको हस्ते हस्ते बताना कि हाँ मैं fail हूँ, हूँ हूँ मैं fail लेकिन अगली वर pass करके दिखाऊँगा है ना, ये नहीं कि आप कहीं पर छुप गए हो, आप सोचे रहें ले कि आप तो मैं आत्मतिया इं करूंगा suicide करूंगा, ये, ये सो बाते तो बुझ दिल करते हैं, आप जानते इस बात को मेरे साथ जुडने वाले बच्चे बुझ दिल नहीं होते न आप हैं दुनिया को दिखाएंगे बोल कर नहीं अगली बार पास होकर All the best बच्चो, thank you Next time मिलते हैं इसके आगे की बाते आपके साथ करने के लिए Thank you बच्चो, thank you